कर दो चलिए बात करते हैं माइक्रोशोफ वर्ड में जो लास्ट का टैब है व्यू मेन्यू का इसने हैं ठीक है लास्ट का दो मेन्यू हुई व्यू इसके अंतरकत आने वाले ठीक है जो सब मेन्यू है उनका हम आज जिक्र करें कि देखिए डोकुमेंट सबसे पहले आता है डोकुमेंट यू जब भी हमने कोई माइक्रोशोफ वर्ड में डोकुमेंट ट्यार कर लिए ठीक है तो उसके बाद हम उसका व्यू जो जैनरल व्यू हम प्रिंट लैउट रख रिया तो इसको में देखना चादा हूं अब देखिये मेरा ये लबीका जुन है वह प्रिंट लैउट में ह uğерм हम आम तोन पर प्रिंट लैउट मेंट हूँ करते मैं और बार तक हम यह चाब करसकते हैं यह से जैसे में बटन पंगाती यह बेंग फुल स्क्रीन देगाई ले सकते हैं ठीक है और escape बटन दबा के इसको इसे बार आ सकते हैं उसके बाद बात करते हैं वैब लेट जैसे इंटरनेट में हम कोई भी content है कुछ भी paragraph है message कोई कुछ भी हम जो इंटरनेट के उपर देखते हैं ठीक है जो paragraph जो ऐसी चीज़ें जो study material होता है वो उसके बाद करना हो थी वह हमेशा पर आउट लाइन से ओकर नहीं तो हम आउट लाइन का यूज कर सकते हैं देखिए जैसे यह है ठीक है यहां से बार निकलने के लिए यह क्लोज बटन प्रेस कर सकते हो उसके बाद ओपी चलते हैं ड्राफ टाइफ आप ड्राइप भी जो ड्राफ टाइप का स्टाइब है वो भी यूज कर सकते हैं इस ताइप से आप लेकिन आम तोर पर हम प्रिंट लेयाउट वीदर के लिए ठीक है तो चली तो अगला section हमारा इस पहले पहले बात यह मैंट पॉइंट है जब भी हम वारिश को रूलर को अंचेक कर लोग हो है हम यहां से शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले हमें नोलीच होंचेगी व्यूट एप से रूलर चाहे आप टीचर है शुड़ेंट है लेकिन इस बात का हमें इसा ध्यान र अब यह देखे रूलर लग गया है यह उसके बाद स्टिंड ऑप्सन मेरे पास यह ग्रिड लाइन अब ग्रिड लाइन क्या होती ग्रिड लाइन होती जहां पर टैक्स कंटेंट तो लिखा जता है वहां पर ग्रिड दिखा देगा ठीक है देख लेकिन यह जाता यूज नह हमारे पास एक से ज्यादा पेज है क्योंकि एक स्क्रिन अगर हमारे पास और फेकिसी ज्यादा पिड़ते हैं का यूज करते हैं तो जब से छिंख करते हैं की तो इसको हम पैन बोलते हैं वो बैन में क्याना देखिए तीन ाक्षिण है थिसे कि प्रेंगे यहां दिखा देगा हमकिस हमारे पास कितने स्कूंक है अभिए और आभी हम चार नंबर पेज़्वाहां चार पर यह ज़िक दोस्तों इसको यहां से नइश्वान को अठाद सब तो शक्री जोस्ति को के लिए जोंकी प्रविभी है तो छिलिए इसकेबारे मैं आगको अगले वीडियो में बता हूँ कि जोंस्ति को यूज कैसे किया रजक्ते है ठीक है तो छीए यहां तक ही